या हुसेन, या हुसेन या हुसेन, या हुसेन या हुसेन या हुसेन, या हुसेन चहां को सबर का मतलब बता रहे है हुसेन या हुसेन या हुसेन या हुसेन जहां को सब्र का मतलब बता रहे है हुसे जहां को सब्र का मतलब बता रहे है हुसे खुदा की रहां में सब्र कुछ लुटा रहे है हुसे नीचे लुटा रहे हुसे खुदा की रहे है हुसे फलक भी रो पड़ा उस दम फलक भी रो पड़ा उस दम जमी में थरड़ाई बलक भी रो पड़ा उस दम जमीन थरड़ाई बलक भी रो पड़ा उस दम जमीन थरड़ाई जवान बेटी गलाशा उठा रहे है हुसे जवान बेटी का लाशा उठा रहे है हुसे जवान बेटी का लाशा उठा रहे है हुसे जवान बेटी का लाशा उठा रहे है हुसे शेर को समझते हैं और इमाम आली मकाम से महबबत करते हैं तो शेर पे तवज्व दे सजाई हमने जो जिकर हुसेद की महफिल सजाई हमने जो जिकर हुसेद की महफिल सजाई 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 हमने जो सिकर हुसेद की महफिल यू लग रहा है यू लग रहा है के तश्री फुला रहे है हुसेद सजाई हमने जो लग रहा है के तश्री फुला रहे है हुसेद सजाई हमने जो लग रहा है यू लग रहा है के तश्री फुला रहे है हुसेद और जो आली मकाम से महबत करते हैं उनको ये श्यर नजर कर रहा हूँ और ऐसा कोई नहीं है जो एहल बैस से प्यार ना करता हूँ हाई हाई भै कमाल है लहू को असगरे सेया साब श्यर सुना आप लहू को असगरे कम्सिन का लेके हाथों में लहू को असगरे कम्सिन का लेके हाथों में चराग दीने, चराग दीने, चराग दीने मुहम्मद चला रहे है हुसें चराग दीने, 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 चराग जिसके हाथों में कौसर की तकदीर हो लोग कहते हैं कि सरकार प्यासे रहे तीन दिन तक अरे मसलहेफ है जिनके खुलामाने खुलाम जिनकी आल की आल हुजूर घुरीब नवाज ने पूरी दुनिया को ये करके दिखा दिया कि एक अना सागर पूरा अनौस आगर एक छोटे से कांसे में समेट लिया सबरो रजा के पैकरे इमाने जाह हुसें है तरजमा पुरान का तेरा बया हुसें आयम है जिसके सद्के में सारा जहा हुसें वो वजह काइनात तेरे नाना जाह हुसें शिमरो यजीद नाम के इनसा नहीं कहीं घर घर में आज भी है तेरी दासता हुसें तेरे गदा तो कांसे में दरिया समेट ले तेरे गदा तो कांसे में दरिया समेट ले तेरे गदा तो कांसे में दरिया समेट ले मनुजूर था खुदा को तेरा इमता हुसें आसू गिरे जमी पे तो गोहर निकल पड़े नहरे फुरात खेमे के अंदर निकल पड़े ये इमताहन सबर है वरना हुसें है ये इमताहन सबर है वरना हुसें है उंगली जमी पे रखते तो कौसर निकल पड़े अरे इमाम आली मकाम का तो बहुत बड़ा मकाम है मैं हज़रते अबास अलमदार रदियल्ला अन्हों का जिक्र कर रहा हूँ देखिए तबज्जदे फात्मा जहरा के बच्चों की घुनामी कर लो ये वफादार को अबास बना देते हैं तबज्जदे अजम से सबुर से अजम से सबुर से एहसास से डर लगता है जाबजा बिखरी हुई प्यास से डर लगता है शाम से इसलिए करबल में नहीं आया यजीद उसको जैनब तेरे अबास से डर लगता है कोई नभी नहीं है मेरे मुस्ताफा के बाद कोई नभी नहीं है मेरे मुस्ताफा के बाद शेरे खुदा नहीं है कोई मुल्तजा के बाद ना है किसी के बेटे हसन और हुसैन से ना फातिमा सिमा है कोई फातिमा के बाद जैसी पढ़ी हुसैन ने तीरों की छाओं में ऐसी नमाज फिर नहुई कर बला के बाद दर बारे शाम में कहा जैनब ने सुनी यजीद दरते नहीं हैं हम तो किसी से खुदा के बाद अब आस तेरे नाम को मैं अपने खुन से अब आस तेरे नाम को मैं अपने खुन से पहले वफा से लिखूं या लिखूं वफा के बाद पहले वफा के बाद खुदा कवा है लफजे बुराई को आसिफ बढ़ा रहा है बढ़ा रहा है बढ़ा रहा है जमाना बढ़ा रहा है जमाना मिटा रहे है हुसे बढ़ा रहा है जमाना मिटा रहे हुसे एक शेर समझा नहीं तुमने हम मुहर्म शरीफ में अपने घरों में मजली से कराते हैं जितने सुनी अकीदे के हैं मजली से कराते हैं जिकरे हुसें कराते हैं इमाम आली मकाम का जिकर होता है तक्रीरे होती हैं लंगर होते हैं सबील बढ़ती है तो शेर तुमने समझा नहीं था कराई हमने जो जिकरे हुसें की महफिल अरे सजाई हमने जो जिकरे हुसें की महफिल यू लग रहा है के तश्रीफ फुला रहे है हुसे लग रहा है के तश्रीफ फुला रहे है हुसे खुदा तिरा हमें घर को दा महें हुसे